हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel T stailorpoint में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, शर्ट की stitching के पहले pasting किस तरह करते हैं आज हम आपको बताएंगे दोस्तों, और साथ ही साथ खर्चा भी निकालते जाएंगे दोस्तों। ये हमारा शर्ट है दोस्तों। सबसे पहले राइट साइड का यहाँ पर प्रेस लगाएंगे दोस्तों। राइट साइड में, राइट साइड में रहता है बटन पट्टी, तो ये हमारा बटन पट्टी साइड है, तो इसको फोल्ड कर लेंगे और प्रेस लगा लेंगे। और सभी तरफ प्रेस लगाना है दोस्तों, ताकि जो सल वगैरह रहेगा वो चला जाएगा। और यहाँ पर इसको छोटा कर लेना है दोस्तों, क्योंकि हमने पौने दो इंच लिया हुआ था प्लेट के लिए। और इसको फोल्ड करके प्रेस लगाते जाना है, इस तरह से फोल्ड करना है और प्रेस लगाते जाना है दोस्तों। और बराबर रहना चाहिए दोस्तों जी, जो हम फोल्ड कर रहे हैं छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। इसके बाद एक बार सीधा साइड से भी प्रेस लगा लेंगे। उसके बाद लेफ्ट साइड का जो कांच पट्टी रहता है उस साइड हम फोल्ड करेंगे। सबसे पहले जो प्लेट के लिए एक्स्ट्रा लिए हुए थे दो पौने दो इंच, इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और प्रेस लगा लेंगे दोस्तों, ताकि किनारा बन सके। ये देखिए दोस्तों, हमारा किनारा बन गया है। अब किनारे से अंदर की साइड हम सवा इंच का प्लेट लगाएंगे। ये देखिए सवा इंच का प्लेट है दोस्तों। और अंदर की तरफ इस तरह से रखना है प्लेट को और इसमें प्रेस लगाते जाना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से प्लेट लगाते जाएंगे, प्रेस लगाते जाएंगे दोस्तों। ये इस तरह से अच्छे से चिपकाना है दोस्तों, अच्छे हीट में चिपकाना है। आयरन को अच्छे हीट रहना चाहिए, तभी ये जो बकरम है चिपकेगा। उसके बाद इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और एक बार फिर से इसमें प्रेस लगाएंगे। इसके बाद उसको फोल्ड करना, उतना ही फोल्ड करना है जितना हमारा प्लेट है। फोल्ड करते जाना है और उसमें प्रेस लगाते जाना है। उसके बाद एक बार इसको भी सीधा कर लेंगे और इसमें प्रेस लगाते जाएंगे, ताकि जो हमारा प्लेट है वो अच्छे से चिपक सके। और सभी तरफ इस तरह से हमको प्रेस लगा लेना है। इसके बाद दोस्तों हम जो कॉलर कटिंग किए हैं उसको यहाँ पर चिपकाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ना उसको निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हम जो कॉलर कटिंग किए हुए हैं उसको यहाँ पर अच्छे से यहाँ पर चिपकाएंगे। और एक बात हमेशा याद रखिए दोस्तों, बकरम चिपकाने से पहले उसको अच्छे से प्रेस ज़रूर करना है, ताकि जो हमारा सल वगैरह रहेगा कपड़े में वो चला जाएगा। उसके बाद ही हमको इसमें बकरम चिपकाना है।
उसके बाद देखिए दोस्तों, ये हमारा कॉलर में जो प्लेट लगाते हैं वो है। इसको भी अच्छे से यहाँ पर चिपका लेना है। इस तरह से प्रेस करके यहाँ पर चिपकाना है दोस्तों। उसके बाद इस तरह से कटिंग करके इसको निकाल लेना है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी यहाँ से निकाल लेना है दोस्तों। और इस तरह से यहाँ पर कट लगाते जाएंगे ताकि हम जब इसको फोल्ड करेंगे उसके बकरम के ऊपर तो अच्छे से फोल्ड हो सके। ये देखिए दोस्तों, हम अच्छे से फोल्ड हो रहा है जब हम कटिंग कर लिए हैं तो। इसके बाद इसको सीधा करके एक बार और इसमें प्रेस लगा लेना है। इस तरह से प्रेस लगाना है दोस्तों, ताकि जो थोड़ा बहुत सर रहेगा वो चला जाएगा और हमारा बकरम अच्छे से यहाँ पर चिपक जाएगा दोस्तों। और इस तरह से हम कॉलर को काट कर निकाल लेंगे प्लेट से। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, हम खर्चा काटते हुए जाएंगे। इस तरह से कॉलर का खर्चा काटेंगे ताकि दोस्तों जब हम स्टिचिंग करेंगे तो हमें वहाँ पर और एक्स्ट्रा समय वहाँ पर नहीं लगेगा। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर प्लेट के लिए यहाँ पर खर्चा कटिंग करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा प्लेट के लिए भी खर्चा कटिंग हो गया। सभी के लिए दोस्तों खर्चा कटिंग करते हुए जाना है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर कप को चिपकाएंगे, यहाँ पर पेस्टिंग करेंगे कप का। इस तरह से दोनों कप को यहाँ पर रख लेंगे और यहाँ पर अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और दोस्तों हमेशा एकदम ज़्यादा हीट में भी प्रेस नहीं लगाना है, नहीं तो हमारा कपड़ा जलने का डर रहेगा। और इस तरह से नीचे की तरफ फोल्ड कर लेना है और उसमें प्रेस लगाना है। दोनों कप में वैसे ही करना है दोस्तों। ऊपर की तरफ भी प्रेस लगा लेंगे ताकि जो थोड़ा बहुत सर रहेगा वो चला जाएगा। अब इसके बाद दोस्तों हम कप के लिए खर्चा कटिंग करेंगे। इस तरह से सबसे पहले डबल फोल्ड करके रख लेना है दोस्तों। उसके बाद इसको एक साथ निकालना है। आप चाहे तो अलग-अलग भी निकाल सकते हैं दोस्तों। इसको भी अलग कर लेंगे दोस्तों।
इसके बाद दोस्तों हम पॉकेट का pasting करेंगे। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको निकाल लेंगे और यहाँ पर इस तरह से पहले सीधा कर लेंगे। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर प्रेस लगा लेंगे ताकि थोड़ा बहुत सल है वो चला जाए। और यहाँ पर हम दोस्तों पॉकेट पाँच इंच पे रखेंगे तो हम यहाँ पर छः इंच पे कटिंग करेंगे। चौड़ाई हम पाँच इंच का रखेंगे पॉकेट का। एक बार फोल्ड करना है, उसके बाद उसको एक बार और फोल्ड कर लेना है। ये देखिए दोस्तों इस तरह से। उसके बाद दोस्तों एक साइड को इस तरह से फोल्ड करके प्रेस लगा लेना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों हम पाँच इंच पे रख रहे हैं पॉकेट को, तो पाँच इंच पे यहाँ पर भी निशान लगा लेंगे। और उसके बाद इसको भी फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर प्रेस लगा लेना है दोस्तों फोल्ड करके। इसके बाद इस तरफ भी पाँच इंच पे एक निशान लगाना है, यहाँ पर भी पाँच इंच पे, और यहाँ पर सेंटर पे साढ़े पाँच हाफ इंच एक्स्ट्रा रखना है और दोनों का सेंटर होगा ढाई इंच। तो हम ढाई इंच पे ही फोल्ड करेंगे नीचे की तरफ। ये इस तरह से देखिए दोस्तों, ये इस तरह से फोल्ड करेंगे और इधर भी ये इस तरह से फोल्ड करेंगे दोस्तों और इसमें भी प्रेस लगा लेना है। ये देखिए दोस्तों हमारा पॉकेट भी निकल गया और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है नीचे की तरफ उसको कटिंग कर दें। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ चाक पट्टी कटिंग करेंगे। सबसे पहले प्रेस लगा लें। देखिए दोस्तों डबल करके हम एक साथ दोनों साइड का चाक पट्टी कटिंग करेंगे। हम चाक पट्टी काटते हैं पाँच इंच पे, उसके बाद डेढ़ या पौने दो इंच एक्स्ट्रा रखना है फोल्ड करने के लिए। और चौड़ाई लगभग दोस्तों तीन सवा तीन इंच का रहना चाहिए। दोनों को कटिंग करके अलग कर लेना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों दोनों साइड का चाक पट्टी निकल गया।